आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया के तमाम खबरें। मेरी गर्लफ्रेंड को क्यों किया मैसेज, जरीपटका में दिनदहाड़े हत्या। जी हाँ, गर्लफ्रेंड को इंस्टाग्राम पर मैसेज करने से हुए विवाद में एक युवक की दिनदहाड़े हत्या कर दी गई। ये वारदात गुरुवार की दोपहर जरीपटका थाने के तहत रिपब्लिकन नगर में हुई है। पुलिस ने हत्या के सूत्रधार उसके भाई तथा मित्र को गिरफ्तार किया है। मृतक श्रेयांश शैलेश पाटिल उम्र 21, जबकि आरोपी अमित गणपत पाटिल, उसका भाई सुमित पाटिल तथा साथी प्रथमेश जाभुलकर है। जी हाँ, श्रेयांश कपड़े की दुकान और कैटरिंग्स में काम करता था। आरोपी भी कैटरिंग्स का काम करते हैं। बताया जाता है कि श्रेयांश को शराब और गांजे की लत थी। उसकी एक युवती से मित्रता है। वारदात के सूत्रधार अमित श्रेयांश ने कुछ दिन पहले श्रेयांश की गर्लफ्रेंड को इंस्टाग्राम पर प्रशंसा के मैसेज किए। जी हाँ, गर्लफ्रेंड ने ये स्टोरी इंस्टाग्राम पर शेयर की। इसे देखकर श्रेयांश तिलमिला गया। उसने अमित को इंस्टाग्राम पर मैसेज करके उनकी गर्लफ्रेंड को मैसेज नहीं करने की काफ़ी धमकी दी, जिसके बाद दोनों के बीच इंस्टाग्राम पर विवाद छिड़ गया। जी हाँ, दोनों ने एक दूसरे को धमकाते हुए गालियां की बौछार की। दोनों ही एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए। जी हाँ, गुरुवार दोपहर 12 बजे अमित, सुमित, प्रथमेश अपने अन्य एक दो साथियों के साथ श्रेयांश के घर आए। उन्होंने श्रेयांश को चर्चा करने के लिए बौद्ध विहार के पास चलने को कहा। श्रेयांश भी खतरा भांप कर चाकू लेकर गया था। बौद्ध विहार के पास श्रेयांश के आरोपियों में मारपीट हो गई। आरोपियों के पास रॉड थे। उन्होंने रॉड के हमला करने के बाद श्रेयांश को चाकू भी छीन कर सौंप दिया। उसे गंभीर जख्मी करके फरार हो गया। वारदात का पता चलते ही जरीपटका पुलिस मौके पर पहुंच गई। उसने श्रेयांश को अस्पताल पहुंचाया, जहां उसकी मृत्यु घोषित कर दिया गया। पुलिस ने परिसर के सीसीटीवी फुटेज कैमरे की जांच की, इसके कोई सुराग नहीं मिला। पड़ताल करने पर अमित से रंजिश का पता चला। 36 घंटे में दूसरी वारदात। जी हाँ, 36 घंटे के भीतर हत्या की दूसरी वारदात होने से पुलिस में खलबली मची हुई है। बुधवार की रात अजनी के रामानगर 85 फ्लॉन्ट में 29 वर्षीय निखिल उके को हिमांशु मून, अंकित वाघमारे और विशाल फुलमाली ने हत्या कर दी थी। निखिल की हिमांशु की बहन से शादी तय हुई थी। शादी टूट जाने से निखिल हिमांशु की बहन पर दबाव बना रहा था, जिससे पता चला उसकी हत्या की गई थी। कुछ समय से हत्या की वारदातों में कमी आई थी।
का नाम क्या है? हत्या का अभी तक का कारण क्या निष्पन्न हुआ है, क्या जानकारी?
आज दिनांक उनतीस छः दो हज़ार तेईस दोपहर साढ़े बारह से एक बजे के दरमियान श्रेयांश शैलेश पाटिल, उम्र 21 साल, रहना रिपब्लिकन नगर बाराखोली, इसकी श्रावस्ती नगर बौद्ध विहार के पास चार पांच लोगों ने झगड़ा करके उसकी हत्या करने की प्राथमिक माहिती प्राप्त है। उसी आधार पे उसको आगे की कार्रवाई करने हेतु उसको मेयो हॉस्पिटल में भेजा है। उसका इन्वेस्टिगेशन जरीपटका पुलिस स्टेशन तरफ से चालू है। आरोपी का शोध चालू है।
सर, ये जो मृतक है ये क्या काम धंधा करता था, क्या जाना?
ये कपड़े के दुकान में काम करता था, ऐसी जानकारी मिली है।
सर, घटना कितने बजे की है कुछ?
साढ़े बारह से एक दरमियान की घटना है दोपहर के।
सर, सीसीटीवी में पूरी घटना दिखाई दे रही है। सर, क्या कितने लोग दिख रहे हैं, कुछ क्या बताना?
नहीं, अभी तक उसका इन्वेस्टिगेशन चालू है, क्लियर नहीं हुआ।
मिल में लगी आग, लाखों की इमारतें, लकड़ियां जलकर खाक। जी हाँ, बीती रात 12 बजे की घटना दमकल के पहुंचने तक हो चुका था काफी नुकसान। जी हाँ, कोटा नगर में उस समय हड़कंप मच गया जब पुरानी बस्ती स्थित केदारनाथ अग्रवाल उमराव शाह मिल में आग लग गई। ये घटना रात लगभग 12 बजे की बताई जा रही है। संचालक आनंद अग्रवाल को घटना की जानकारी रात डेढ़ बजे लगी, जिसके बाद दमकल विभाग को इसकी सूचना दी गई। दमकल की गाड़ी तीन बजे से आसपास कोटा पहुंची, तब तक लाखों की इमारतें लकड़ी जलकर खाक हो चुकी थी। जी हाँ, इस घटना के विषय में शॉ मिल के संचालक आनंद अग्रवाल ने बताया कि लगभग पाँच लाख रुपए के लगभग की इमारतें, लकड़ी एवं शेड जलकर खाक हो गया। संचालक ने आरोपी लगाया कि मेन रोड से पटना स्थल शॉ मिल पहुंचने काफी देर हुई, जिससे नुकसान काफी ज्यादा हुआ। यदि दमकल और पहले समय पर पहुंच जाता तो शायद इतना नुकसान ना हुआ होता। इतवारी नहीं अब नेताजी स्टेशन। जी हाँ, केंद्र के अनापत्ति के बाद राज्य सरकार ने जारी किया अधिसूचना। इतवारी रेलवे स्टेशन को नेताजी सुभाष चंद्र बोस इतवारी रेलवे स्टेशन के नाम देने की प्रतिक्रिया में बड़ी पहल हुई है। जी हाँ, केंद्रीय गृह मंत्री मंत्रा केंद्रीय गृह मंत्रालय की अनुमति के बाद राज्य सरकार ने अधिसूचना जारी कर कहा है कि स्टेशन को अब नए नाम से जाना जाएगा। जी हाँ, इस संदर्भ में 16 जून को सह सचिव सिद्धार्थ खरात के हवाले से जारी अधिसूचना में कहा गया कि नाम परिवर्तन के प्रस्ताव को केंद्रीय गृह मंत्रालय ने अनापत्ति प्रमाण पत्र तेईस को मई को जारी किया है। इस पार्श्वभूमि में राज्य सरकार ने निर्देशित किया है कि इतवारी रेलवे स्टेशन को अब नेताजी सुभाष चंद्र बोस इतवारी का नाम दिया जाए। सभी संबंधित एजेंसियों को सरकारी दस्तावेजों में नाम परिवर्तन की दिशा में पहल करने के निर्देश इस अध्यादेश में दिए गए हैं। जी हाँ, रेलवे स्टेशन को नेताजी का नाम देने की लंबे समय से मांग करने वाले विधायक कृष्णा खोपड़े ने आज राज्य सरकार के अध्यादेश का हवाला देते हुए ये जानकारी दी। उन्होंने कहा कि वे सोमवार को दक्षिण मध्य पूर्व रेलवे के मंडल रेल प्रबंधक से मिलकर उनसे जरूरी पहल करने का अनुरोध करेंगे। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराएंगे आपका रूबरू। तब तक देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।